Hi guys, welcome back to my channel. यह मेरा first video है. आज मेरा वीडियो बनाने जाना हुँआ मैरा स्किन केर रूटीन के साब से. कि मैने चलो क्योंना मेरा स्किन केर रूटीन के बारे मेरा वीडियो बनाया जाए. So, चलो start करते हैं. तो मैं पहले बात करूँगी क्लिम्स करोंगि के फर्स टाइम उस किया है और बेनिफेट में को बहुत अच्छा मिल था वह है सीट थे का यह चेंटल स्केन क्लिम्स अच्प़एद में कीदम वहार मैं इसलिए डीस चंव 21 थी तो कोई भी क्रीम कोई भी क्लिंजर टोनर कुछ भी मेरा फेस पर सुद नहीं कर रहा था तो यह सेटफिल का जो क्लेंजर है मेरा दोसमें पुछा जिस किया डॉक्टर दोसमें की चल भाई तो यह यूज करके दे तिरको अच्छा फ़ल ही लेगा मैंने इसको खरीद आया और यह साथ सेटफिल का मॉस्टराइजर यह भी मैंने खरीद आया है यह भी मैंये खरीदे आया آپ यह धानों मैं यूस करती हूं बसीकली यह में दिन में वाय यूज करती हूं तो इसको में दिन अन्ली नाइट को use करती हूं क्योंकि मेरे फेस को बहुत अच्छा में दिन में मांस्टराज़ आपका में हम यूज़ करती हूं मैं मुझ पर ज्यादा कुछ यूज़ नहीं कर पाती हूं तो इसलिए मैं कुछ से कुछ लिटल साथ चेंज किया मेरा रूटीन में मैं सुभा यूज करती हूँ अप्टर वशिंग मैं फेस ये टिट्री ओयल का सीरम है जैटम का ये वाला यूज करती है ये बहुत अचा है इसमें फ्रेक्रेंस नहीं है बट ये सेरम फेस के लिए बहुत अच्छा है और मैं सुभा अप्टर सेरम में यूज करती हूँ ये विटामीड E का कैपसूल इन दोनों को मैं मिक्स करती हूँ करके एक फेक्स पैक के जैसे बनाकर मूप में लगाती हूँ अभी भी देख सकते हूँ मैंने भी वही अभी तक लगाया है पर मैंने कोई मेकप यूज नहीं किया तो ये दोनों में यूज करती हूँ और साम को जब ऑफ टाइम जाता है फिर मूप ऐसे ही नॉर्मली वाटर से धोती हूँ दोने के बाद मैं ये विटामीन E का कैपसूल है और अलवेरस जिल दोनों को मिलाकर एक पैक बनाती हूँ और उसको मूप लगाती हूँ 10-15 मेरे टरकने के बाद मैं धो लेती हूँ धोलेने के बाद मैं कुछ भी नहीं लगाती मूप पर रात को एक बार में जाकर ये सेटफल का क्रीम लगाती हूँ जो मेरे मूँपा शाइन लाता है ये यूश की होगेगी की मैंने थेका कि बजार में सारा स्केर के रुटीन मैं थोटा से रूटीन देखे मैं मनाती हूँ ये कैन सी मैं कभी मेकप यूच नहीं करती